जब भी कोई महिला गर्भवती होती है तो उसे पता चल जाता है कि वह गर्भवती है, मगर कई बार महिला को इस बारे में पता नहीं होता है, या फिर महिलाएं जो होती है वे इस दुविधा में रहती है कि वे गर्भवती है या नहीं। और इसमें गर्भवती टेस्ट किया जाता है, जिसे प्रेगनेंसी टेस्ट के नाम से भी जाना जाता है। और इस टेस्ट को करने के कारण से महिला यह पता लगा सकती है कि वह गर्भवती है या नहीं। मगर फिर भी एक प्रश्न महिला के मन में रहता है कि प्रेगनेंसी कितने दिन में पता चलता है, यानी आखिर कितने दिन के बाद में प्रेगनेंसी का पता चल जाता है। तो अगर आप भी इस बारे में नहीं जानती है तो वीडियो आपके लिए उपयोग होगा, क्योंकि इसके बारे में हम आपको अच्छी जानकारी देंगे। आप बस वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आइए वीडियो शुरू करते हैं। प्रेगनेंसी के दौरान महिला के शरीर में एक एच सी जी नामक हार्मोन का उत्पादन हो जाता है और यही वह हार्मोन है जिसके कारण से पता चलता है कि महिला प्रेगनेंसी में है या नहीं। दरअसल यह हार्मोन गर्भावस्था परीक्षण के रूप में काम करता है और बताता है कि महिला गर्भवती है कि नहीं। एच सी जी का स्तर गर्भावस्था के शुरुआती दिनों में तेजी से बढ़ता है, लेकिन इसे आपके शरीर में बनने में समय लगता है। इसका मतलब यह होता है कि अगर आप गर्भवती होती है तो आपके शरीर में यह हार्मोन होगा और इसी हार्मोन की मदद से आप यह पता लगा सकती है कि आप सच में गर्भवती है या नहीं। क्योंकि जैसा कि हमने आपको बताया कि शुरुआत के दिनों में इस हार्मोन की मात्रा काफ़ी ज़्यादा होती है और उन्हीं दिनों में गर्भावस्था परीक्षण कर लेना चाहिए। मगर अब आपके मन में यह प्रश्न आता है कि आप कब प्रेगनेंसी टेस्ट कब करें, यानी आप प्रेग्नेंट हैं या नहीं, या कितने दिन के बाद में पता करें। तो आइए इस बारे में बात कर लेते हैं। यदि आप जानते हैं कि आप कब गर्भवती हुई हैं, तो आप अपनी मासिक धर्म की तारीख से अपनी गर्भावस्था की उम्र का अनुमान लगा सकती हैं। और यह ध्यान रहे कि जब अंतिम बार माहवारी होती है तो उसके पहले दिन से तीन से चार सप्ताह बाद गर्भावस्था परीक्षण कर सकती है और यह कंफर्म कर सकती है कि आप सच में गर्भवती है या नहीं। इसका मतलब है कि प्रेगनेंसी का अंतिम माहवारी के एक से चार सप्ताह के बाद में पता चल जाता है, मतलब एक महीने के भीतर आपको प्रेगनेंसी का पता चल जाता है। इसका पता लगाने के लिए आप दो तरह के परीक्षण कर सकते हैं, जिनमें से आप एक तो घर में ही पता लगा सकती है और दूसरा डॉक्टर के पास जाकर जांच करवा सकते हैं। अगर हम बात करते हैं कि घर पर कैसे पता किया जाता है तो यह कुछ ऐसे है। दरअसल बहन, घर पर प्रेगनेंसी का पता लगाने के लिए आपको गर्भावस्था परीक्षण करना होता है, जिसके लिए आप प्रेगनेंसी किट का उपयोग कर सकती है। यदि आप अपनी अंतिम माहवारी के एक सप्ताह से अधिक समय से चूक गई हैं तो आप घर पर गर्भावस्था परीक्षण कर सकती हैं और प्रेगनेंसी का पता लगा सकती है।
इसके बाद में आप डॉक्टर के पास जाकर गर्भावस्था परीक्षण करवाकर इस बारे में सही जानकारी हासिल कर सकती है। तो इस तरह से आज के इस वीडियो में आपने जाना कि प्रेगनेंसी कितने दिन में पता चलता है। तो अगर जानकारी आपके लिए उपयोगी है तो कृपया वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर दे।